बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। Astro Tak की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल की भविष्यवाणी आपका राशिफल। इस राशिफल में हम आपको बताएंगे मेष से लेकर मीन राशि का राशिफल और साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल उपाय, राशि अनुसार ही आपका शुभ अंक और शुभ रंग भी। पंचांग बताएंगे, दिन का हाल बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा विशेष उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को चुटकियों में दूर करेगा। तो चलिए अब राशिफल की शुरुआत करते हैं पंचांग के साथ में। तो दिन है गुरुवार का, तारीख है 27 जनवरी 2022, माघ कृष्ण दशमी पर चंद्रमा वृश्चिक राशि और विशाखा नक्षत्र में रहेंगे। दिन का शुभ अंक रहेगा सात, शुभ रंग रहेगा सिलेटी, शुभ दिशा रहेगी ईशान, राहुकाल रहेगा दोपहर को एक पचपन से लेकर के सवा तीन बजे तक का, भद्रा रहेगी शाम को तीन बजकर अट्ठाईस मिनट से लेकर अगले दिन रात को दो बजकर सोलह मिनट तक। सर्वार्थ सिद्धि योग रहेगा सुबह आठ इक्यावन से लेकर अगले दिन सुबह सात बजकर दस मिनट तक। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त जो रहेगा वो रहेगा सुबह ग्यारह बजकर तीन मिनट से लेकर बारह बजकर अड़तीस मिनट तक। और विशेष क्या है, आनंद योग है। और आनंद योग में दशमी के दिन, जिस दिन बृहस्पतिवार पड़ जाए, ऐसे में देवी जगद्धात्री के पूजन का विधान है। और हमारा जो स्पेशल उपाय है, हमारा जो विशेष उपाय है, वो भी देवी जगद्धात्री से ही जुड़ा हुआ है। आपको बताएंगे कि पारिवारिक क्लेश से कैसे मुक्ति मिलेगी। इसके लिए राशिफल आपको आखिर तक देखना पड़ेगा। तो चलिए अब राशिफल की शुरुआत करते हैं। राशि नंबर एक मेष यानी कि एरीज के साथ में कामकाज आसानी से निपटाएंगे, आर्थिक स्थिति अच्छी रहेगी, कारोबार के विस्तार के योग हैं, पुराने दोस्तों से मुलाकात होगी, परिजनों के साथ में समय बिताएंगे। उपाय ये करें कि घर के ईशान कोण में दीपक करें। शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। कामकाज की स्थिति सुधरेगी, अधिकारियों से सहयोग मिलेगा, परिवार की चिंता रहेगी, नौकरी में बदलाव की संभावना है, पारिवारिक रिश्तों में मिठास रहेगी। उपाय ये करें कि मस्तक पर केसर से तिलक करें। शुभ रंग, शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। तीसरी राशि मिथुन यानी कि जेमिनाई की बात करेंगे। सुख समृद्धि में वृद्धि होगी, रुके हुए काम पूरे होंगे, प्रतिष्ठित व्यक्तियों से मुलाकात होगी, भाई बहन से विवाद के योग हैं, बुजुर्गों के आशीर्वाद से लाभ होगा। उपाय यह करें कि किसी वृद्ध व्यक्ति को बेसन के लड्डू दान करें। शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। कड़ी मेहनत से ज़रूरी काम पूरे होंगे, कारोबार में उन्नति होगी, आर्थिक स्थिति ठीक रहेगी, नई चीज़ें सीखने की कोशिश करेंगे, मानसिक तनाव में वृद्धि होगी। उपाय ये करें कि बेसन से बने व्यंजन खाएं। शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी।
पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। कामकाज में जल्दबाजी से बचें, जीवन साथी की सेहत की चिंता रहेगी, आर्थिक स्थिति नरम रहेगी, संतान को लेकर कुछ चिंताएं रहेंगी, खास मित्र से मुलाकात होगी। उपाय ये करें कि धार्मिक चित्र पर पीले फूल चढ़ाएं। शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। छठी राशि कन्या यानी कि वर्गों की बात करेंगे। सुखों में कमी आएगी, शत्रु से सावधान रहें, पारिवारिक क्लेश के योग हैं, व्यापार की चिंता रहेगी, भागदौड़ अधिक रहने से थकान रहेगी, सेहत पर ध्यान दें। उपाय ये करें कि धर्मस्थल में पीले रंग की मिठाई चढ़ाएं। शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की बात करेंगे। समाज में रुतबा बढ़ेगा, व्यापार में धनलाभ के योग हैं, पुराने निवेश से बड़ा मुनाफा मिलेगा, पारिवारिक क्लेश के योग हैं, तकनीकी काम में सफलता मिलेगी। उपाय ये करें कि पीपल पर दूध चढ़ाएं। शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। सभी काम पूरे होंगे, कारोबारी यात्रा से लाभ होगा, आर्थिक लाभ के मौके मिलेंगे, कार्यक्षेत्र में विस्तार होगा, आत्मबल में वृद्धि होगी, मित्रों से पूरा सहयोग मिलेगा। उपाय ये करें कि दूध में हल्दी मिलाकर पिएं। शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की बात करेंगे। क्रोध नियंत्रण में रखें, भाई बहन से मतभेद होंगे, रोजगार के क्षेत्र में तरक्की मिलेगी, जीवन साथी की सेहत की चिंता दूर होगी, चल रहा आर्थिक संकट दूर होगा। उपाय ये करें कि किसी धार्मिक व्यक्ति को केले दान करें। शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉन की बात करेंगे। मनोबल में वृद्धि होगी, कारोबार में नई योजना पर काम करेंगे, स्थायी संपत्ति में वृद्धि होगी, कानूनी मामले पक्ष में रहेंगे, पारिवारिक रिश्ते मजबूत होंगे। उपाय ये करें कि पीली सरसों कर्पूर से जलाकर धूप करें। शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। कोई अच्छी खबर मिलेगी, मान सम्मान में वृद्धि होगी, अधूरे काम पूरे होंगे, धर्म कर्म में रुचि बढ़ेगी, आर्थिक लाभ के योग हैं, जीवन साथी के साथ में घूमने जाएंगे। उपाय ये करें कि कागज़ पर हल्दी से श्रीम लिखकर पर्स में रखें। शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की बात करेंगे। संचित धन में वृद्धि होगी, करियर को लेकर गंभीर निर्णय लेंगे, आत्मबल कुछ कम रहेगा, मन में असमंजस की स्थिति रहेगी, पूरे परिवार के साथ में घूमने जाएंगे। उपाय ये करें कि पीतल के बर्तन का इस्तेमाल करें। शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। तो दोस्तों, आप समय है आज के विशेष उपाय का। वो विशेष उपाय जो पारिवारिक क्लेश से मुक्ति दिलाए। देखिए, आनंद योग है, बृहस्पतिवार का दिन, दशमी तिथि, और ऐसे में देवी जगद्धात्री का पूजन किया जाएगा। तो देवी जगद्धात्री का पूजन करें और देवी जगद्धात्री पर शहद चढ़ाएं और जो चढ़ी हुई शहद है किसी ब्राह्मणी को दान दे दें। और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप करें, ओम ध्रुव पदे देवी जगद्धात्री नमः। आश्वस्त करता हूं आपको पारिवारिक क्लेश से निश्चित मुक्ति मिलेगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहें astro Tak. इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।